दिवाली के जाते ही सबसे बड़ा पर्व छठ पूजा के आने की तैयारी हो रही है और अभी अभी पटना से ये बड़ी खबर आ रही है कि जानकारी के मुताबिक इस साल पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी भी छठ पूजा करेंगी। जी हां, रजद सुप्रीमो lalu prasad yadav ने यह जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि इस बार राबड़ी देवी छठ पूजा करेंगी। अयोध्या में इतिहास की सबसे बड़ी दीपावली मनाने को लेकर के उन्होंने बीजेपी पर भी हमला किया है। उन्होंने की कहा कि राम मंदिर और गाय को छोड़कर बीजेपी के पास और कोई मुद्दा ही नहीं बचा। आपको बता दें कि राबड़ी देवी ने पिछले साल छठ पूजा नहीं किया था। पिछले साल उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, इसके कारण उन्होंने छठ पूजा नहीं किया था। उन्होंने पीसी पर मीडिया को ये जानकारी दी है। उन्होंने यह भी कहा है कि अब वो बेटों की शादी के बाद ही छठ करेंगी। राबड़ी देवी ने अपने बेटों की शादी की बात तब कही थी जब उनके बेटे और तत्कालीन उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव को एक सरकारी व्हाट्सएप पर लड़की ने विवाह के लिए 44,000 से ज़्यादा प्रस्ताव भेजे थे, जिनकी खूब चर्चा भी हुई थी। बिहार में लालू राबड़ी के आवास पर छठ पूजा आयोजन की खास चर्चा रहती है। राजनीति से दूर इस आयोजन में सभी दलों के नेता जुड़ते हैं। 2015 में भी राबड़ी देवी ने छठ किया था। उस समय लालू के सरकारी आवास पर छठ की धूम थी। 2014 में राबड़ी देवी lalu prasad yadav के देखरेख में जुटी हुई थी, इसलिए 2014 में उन्होंने छठ पूजा नहीं किया था। नेक्स्ट 9 न्यूज रूम से प्रियंका राज की रिपोर्ट।